हिंदी भाषा शिक्षण में आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, चर्चा करने वाले हैं भाषा की विभिन्न भूमिकाओं के बारे में कि भाषा की विभिन्न भूमिकाएँ कौन-कौन सी हैं। तो वीडियो को आखिरी तक देखिए और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर भाषा की बात करें तो जीवन व्यापार में, जीवन के क्षेत्र में, जीवन के इस सफर में भाषा की भूमिका सर्वविदित है। हर जगह भाषा की भूमिका है। मनुष्य के सभी आविष्कारों में भाषा सर्वश्रेष्ठ है। जीवन का ऐसा कोई भी पक्ष नहीं जो भाषा से अछूता हो। अगर हम भाषा की बात करें तो भाषा का लिखित रूप है, भाषा का मौखिक रूप है, भाषा का सांकेतिक रूप है। आप सोच के देखिए, अगर आपको पढ़ना नहीं आता, लिखना नहीं आता, बोलना नहीं आता तो आपका जीवन कैसा होता। तो जीवन के हर क्षेत्र में, चाहे आप घर में हो, चाहे घर के बाहर हो, चाहे स्कूल में हो, चाहे कॉलेज में हो, चाहे मेट्रो में हो, चाहे बस में हो, जीवन के हर क्षेत्र में भाषा की जरूरत है। दिन हो अथवा रात हो, हम जाग रहे हो अथवा स्वप्न में हो, हम भाषा की दुनिया में ही जीते हैं। दिन में जागते हुए तो हम भाषा का प्रयोग करते हैं, आप सो भी जाते हो तो जो आपको सपने आते हैं तो सपने में भी तो आप भाषा का प्रयोग करते हो दूसरों से बात करने के लिए। अगर मान लो आपको आप भाषा हो ही ना तो आप सपने में भी क्या करोगे, सपने में भी चुप रहोगे। अक्सर आप सपने देखते होगे तो कहीं घूमते होगे, किसी से बात करते होगे, ठीक है। अगर मान लो भाषा होती नहीं तो फिर आ, कैसी दुनिया होती। भाषा के माध्यम से ही हम अपनी दुनिया को जानते हैं, देखते हैं, सोचते हैं, समझते हैं और रचते हैं। हमारी भावनाएं, हास परिहास, विचारों की अभिव्यक्ति, वाद विवाद, संवाद आदि जीवन के प्रत्येक क्षेत्र को संभव बनाते हुए भाषा ही हमारे सामाजिक जीवन को संयोजित करती है। भाषा की बेजोड़ सृजनात्मक शक्ति साहित्य, कला और संस्कृति में प्रतिबिंबित होती है। भाषा के आलोक, आलोक का मतलब प्रकाश, भाषा के आलोक से ही हम काल की भी सीमाएं निश्चित कर पाते हैं। तो देखिए, भाषा की वजह से, भाषा के आलोक से हम काल की सीमाएं कैसे निश्चित करते हैं। तो देखिए, जब हम अगर अपने प्राचीन काल में जाएं तो उस समय की जो भाषा थी संस्कृत भाषा थी, जिसको हम कहते हैं वैदिक काल, वैदिक साहित्य। उसके बाद धीरे धीरे जब हम बात करते हैं, बौद्ध की बात करते हैं, जैन की बात करते हैं, तो उस समय की भाषा आ जाती है कौन सी, पाली, फिर प्राकृत, उसके बाद अपभ्रंश, फिर धीरे धीरे आधुनिक भाषाओं का विकास होता है। मुगल अगर हम साम्राज्य की बात करें तो उस समय की जो भाषाएं थी कौन सी थी, फारसी थी। अंग्रेजों के टाइम की भाषा अंग्रेजी, फिर धीरे धीरे आजादी के बाद जो हमारी जो भाषा हिंदी, ठीक है। तो भाषा के आलोक से ही हम काल की जो सीमाएं हैं निश्चित कर पाते हैं।
विभिन्न प्रकार के ज्ञान विज्ञान के संकलन, संचार और प्रसार के लिए भाषा अनिवार्य हो चुकी है, क्योंकि हम ज्ञान विज्ञान शिक्षा का प्रसार प्रचार है तो बिना भाषा के संभव नहीं है। यह एक सामाजिक संपत्ति है, भाषा एक समाज की संपत्ति है। समाज के लोग जो हैं, ठीक है, वो भाषा के माध्यम से ही एक दूसरे तक अपने विचारों को पहुंचाते हैं, दूसरे के विचारों को जानते हैं। तो भाषा जिस तरह से हम देखते हैं जमीन, खेत, ये सब हमारे समाज की संपत्ति है, उसी तरह से भाषा भी समाज की संपत्ति है। हर समाज की अपनी भाषाएँ होती है जिसमें वहाँ के लोगों के अपने विचारों का आदान प्रदान होता है, जिसमें शिक्षित समाज का विकास और नवनिर्माण संभव होता है। भाषा संस्कृति का संरक्षण करती है। मनुष्य को सब व पूर्ण बनाने के लिए शिक्षा जरूरी है और सभी प्रकार के शिक्षा का माध्यम भाषा ही है। भाषा ही मानवीय मूल्यों का एहसास कराती है, भाषा अभिव्यक्ति का माध्यम है और यह व्यक्तित्व को निखारती है। तो देखिए भाषा का कितना सारा गुण है कि भाषा संस्कृति का संरक्षण करती है। आप किसी भी संस्कृति की बात करें तो उस संस्कृति की अपनी एक भाषा होती है, तो उसी भाषा के माध्यम से उस संस्कृति को हम जानते हैं, समझते हैं और उस संस्कृति का प्रचार प्रसार होता है। और भाषा ही है जो मनुष्य को सब और पूर्ण बनाती है। भाषा के माध्यम से ही आप अलग-अलग पुस्तकें पढ़ते हैं, अलग-अलग लोगों के विचारों को जानते हैं, तो आप क्या सभ्य और पूर्ण बनते हैं। भाषा ही सभी प्रकार के शिक्षा का माध्यम है, भाषा ही मानवीय मूल्यों का एहसास कराती है, भाषा अभिव्यक्ति का माध्यम है, ये व्यक्तित्व को निखारती है। तो अब हम बात करते हैं भाषा की विभिन्न भूमिकाओं के बारे में। तो सबसे पहले अगर भाषा की भूमिका की बात करें तो विचारों के आदान प्रदान के साधन के रूप में भाषा। तो भाषा विचारों के विनिमय का मुख्य साधन है, हमारे विचारों के आदान प्रदान का मुख्य साधन है। भाषा के द्वारा ही हम लिखकर, पढ़कर, बोलकर व सुनकर अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं और भाषा द्वारा जिस स्वाभाविकता एवं सहजता से हम अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं उतना किसी अन्य माध्यम से संभव नहीं है। तो विचारों के आदान प्रदान के साधन के रूप में जो भाषा की एक भूमिका है। इसके अलावा समाज के पारस्परिक व्यवहार के साधन के रूप में भाषा एक सामाजिक प्रक्रिया है जो समाज में लोगों के बीच में होती है। इसी प्रक्रिया के माध्यम से समाज के लोग अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं। तो समाज में ही भाषा का उद्भव होता है, उसका विकास होता है और भाषा ही समाज के सदस्यों को परस्पर मिलाने वाली एक कड़ी है। आप समाज में जाते हैं तो एक दूसरे से कैसे जुड़ते हैं? भाषा के माध्यम से। सामाजिक जीवन को गतिशील रखने, मानव को अधिक सभ्य व सुसंस्कृत बनाने तथा उसमें सामाजिक चेतना भरने में भाषा महत्वपूर्ण भूमिका निभा, निभाती है। अगर हम अपने आजादी के आंदोलन की बात करें तो जो राष्ट्र चेतना थी, जो सामाजिक चेतना थी, ये किसके माध्यम से लोगों के दिलों में जगी? भाषा के माध्यम से। चाहे हम वंदे मातरम की बात करें, चाहे हम जय हिंद की बात करें, जय भारत की बात करें, तो ये क्या है? भाषा का ही रूप है।
जीवन के सभी कार्यों व व्यवहारों के साधन के रूप में हम चाहे घर की बात करें, आस पड़ोस, कार्यालय, बाजार, यात्रा, सभा, समाज आदि सभी जगह भाषा के प्रयोग के बिना व्यवहार असंभव है। जब व्यक्ति को भाषा के मौखिक तथा लिखित दोनों रूपों का ज्ञान हो तभी वह समुचित रूप से सामाजिक व्यवहार कर पाता है, समाज के लोगों से जुड़ पाता है। जो व्यक्ति भाषा के प्रयोग में जितना कुशल होता है, व्यवहारिक जीवन में उतना ही वह सफल होता है। अगर हम ज्ञानवर्धन के साधन के रूप में भाषा की बात करें तो भाषा ज्ञानवर्धन का प्रमुख साधन है। बालक ही नहीं अपितु जो प्रौढ़ हैं, जो जवान हैं, जो 18 साल से ऊपर की उम्र के हैं, जो प्रौढ़ हैं, वो भी भाषा के द्वारा ही अपने सभी प्रकार का ज्ञान प्राप्त करते हैं, ज्ञान का आदान प्रदान करते हैं। बालक या व्यक्ति देश विदेश की खबरें तथा विभिन्न विभिन्न विषयों की पुस्तकें पढ़कर भाषा को ज्ञान अर्जन का प्रमुख साधन बना लेता है। अगर हम बात करें विभिन्न विषयों के अध्ययन अध्यापन के साधन के रूप में, तो प्राय अगर हम घर और विद्यालय में दी जाने वाली शिक्षा के लिए किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता होती है, चाहे कोई भी भाषा हो, हिंदी हो, इंग्लिश हो, लेकिन भाषा के माध्यम से ही शिक्षा का आदान प्रदान, ज्ञान का आदान प्रदान होता है। तो जिस प्रकार भाषा को कहीं ना कहीं से विषय वस्तु लेनी पड़ती है, उसी प्रकार अन्य विषयों को भी माध्यम के रूप में भाषा को स्वीकार करना पड़ता है। चाहे आप विज्ञान की बात करो, गणित की बात करो, सामाजिक विज्ञान की बात करो, बिना भाषा के आप इसको पढ़ ही नहीं सकते। संसार का कोई भी विषय भाषा के बिना नहीं पढ़ा जा सकता। यदि मातृभाषा माध्यम हो तो वह सहज ग्राह्य हो जाता है। मतलब अगर मातृभाषा आपकी पढ़ाई का माध्यम है, शिक्षा का माध्यम है, तो आप आसानी से चीजों को सीख जाते हैं, जान जाते हैं। संस्कृति से परिचित कराने के साधन के रूप में तो साहित्य समाज का दर्पण है। देखो, किसी भी साहित्य की बात करें, क्योंकि जो साहित्य जिस समय लिखा गया था उस साहित्य के द्वारा उस समय के समाज का पता चलता है। मान लो प्रेमचंद्र के साहित्य की बात करें तो प्रेमचंद्र ने जिस समय अपने साहित्य को लिखा था तो उस समय के समाज, वहां पे किसानों की दशा, जमींदारों की जो स्थिति है, सबका पता चलता है। तो साहित्य समाज का दर्पण होता है। भाषा में लिखा साहित्य समाज की संस्कृति, सभ्यता और रीति रिवाजों का प्रतिनिधित्व करता है। किसी भी काल की साहित्य रचनाओं में उस काल की संस्कृति की झलक अवश्य मिलती है। आप किसी भी काल के साहित्य को पढ़ेंगे तो उस समय की जो समाज कैसा था उसकी जानकारी आपको वहां से मिल जाएगी। अपनी संस्कृति की जानकारी का साधन अपनी ही भाषा होती है। भाषा का अध्ययन करके ही हम अपनी सांस्कृतिक धरोहर को जानते हैं, समझते हैं एवं उसकी रक्षा के लिए प्रयत्नशील होते हैं। भाषा के माध्यम से ही हम अपनी संस्कृति को अगली पीढ़ी तक सौंपते हैं, इसका हस्तांतरण करते हैं।
जीविकोपार्जन के साधन के रूप में तो विभिन्न व्यावसायिक क्षेत्रों की उन्नति का रहस्य भाषिक अभिव्यक्ति में ही होता है। चाहे आप कोई कंपनी लें, आप कोई इंस्टीट्यूट लें, हर जगह देखें तो भाषा ही मुख्य माध्यम है। तो भाषा ही विभिन्न व्यावसायिक क्षेत्रों की उन्नति का, प्रगति का मुख्य साधन है। भाषा की मौखिक व लिखित अभिव्यक्ति आज व्यवसाय का मुख्य रूप धारण कर चुकी है। फ़िल्म उद्योग, नाट्यकला, रेलवे स्टेशन, हवाई अड्डे के उद्घोषण, ठीक है, किसी पूछताछ की खिड़की पर आप जाइए, आसीन जो वहाँ पे अधिकारी होता है, समाचार वाचक, रेडियो जो कि आदि कर्मचारियों के लिए भाषा की मौखिक अभिव्यक्ति उनके जीविकोपार्जन का मुख्य साधन है। चाहे हम न्यूज़ की बात करें, समाचार पत्र की बात करें, मैगजीन की बात करो, पुस्तक की बात करो, बिना भाषा के इनका कोई अस्तित्व नहीं, कोई वजूद नहीं। आज भाषा का लिखित रूप ही एक स्वतंत्र व्यवसाय का रूप ले चुका है। पत्रकार, साहित्यकार, लेखक व प्रकाशक आदि अनेक व्यक्ति लेखन कौशल के माध्यम से ही जीविकोपार्जन कर रहे हैं। नैतिक व चारित्रिक विकास के साधन के रूप में तो बच्चों के नैतिक विकास में परिवार के सदस्यों का विशेष हाथ होता है, विशेष भूमिका होती है। माताएँ बच्चों को रोचक कहानियाँ सुनाती हैं, आगे चलकर बच्चे पुस्तकों में इसी प्रकार की कहानियाँ, लेख, नाटक, कविताएँ आदि पढ़ते हैं। तो भाषा की पुस्तकों में ऐसे अनेक अध्याय मिलते हैं जिनके माध्यम से बालकों में नैतिक व चारित्रिक गुणों का विकास होता है कि चोरी नहीं करनी चाहिए, झूठ नहीं बोलना चाहिए, ईमानदारी से काम करना चाहिए, मेहनत करनी चाहिए, हमेशा सबके साथ मिलकर रहना चाहिए। अपने अधिकारों और कर्तव्यों को पहचानते हैं तथा तथा उसके अनुसार आचरण करने में प्रवृत्त होते हैं। तो हम देखते हैं कि भाषा के माध्यम से बच्चों का चारित्रिक और नैतिक विकास होता है। मानसिक एवं बौद्धिक विकास के साधन के रूप में तो मानसिक एवं बौद्धिक विकास के लिए चिंतन आवश्यक है और चिंतन भाषा के अभाव में संभव बिल्कुल नहीं है। जिस व्यक्ति का भाषा पर जितना अधिक अधिकार होगा, उसका चिंतन मनन भी उतना ही अधिक विकसित होगा। तो इस प्रकार भाषा विचार शक्ति, तर्क शक्ति एवं अभिव्यक्ति कौशल को विकसित करके व्यक्ति के मानसिक एवं बौद्धिक विकास में योगदान देती है। तो गांधी जी ने भी कहा था कि मनुष्य के मानसिक विकास के लिए मातृभाषा का ज्ञान उतना ही आवश्यक है जितना शिशु के शारीरिक विकास के लिए माता का दूध। अगर हम भावात्मक विकास के साधन के रूप में बात करें तो भाषा विशेष रूप से मातृभाषा बालक के भावात्मक विकास के साधन के रूप में काम करती है। भाषा में लोकगीत, काव्य, साहित्य के रूप में जनजीवन के रागात्मक पहलुओं का चित्रण मिलता है, जिनको पढ़कर बालक को अलौकिक आनंद की प्राप्ति होती है। इससे बालक के हृदय में माता, मातृभाषा, मातृभूमि आदि के प्रति विशेष अनुराग उत्पन्न होता है तथा उसमें स्नेह, सहानुभूति, सहृदयता, सेवा, धैर्य, त्याग आदि भावों को विकसित करने में सहायता मिलती है। ठीक है, तो इस तरह से भाषा के माध्यम से बालकों में, लोगों में भावात्मक विकास हो सकता है। तो आ, हम भूमिका की बात करें तो एक भूमिका क्या है, भावात्मक विकास के साधन के रूप में भा, भाषा की भूमिका है।
अगर सृजनात्मकता विकसित करने के साधन के रूप में देखें तो भाषा व्यक्ति की भावनाओं का घर है। भाषा के माध्यम से ही हमारी भावनाएँ चाहे लिखित रूप में चाहे मौखिक रूप में प्रकट होती है। एक जो कवि है अपने विचारों को काव्य के रूप में, लिखित रूप में, मौखिक रूप में प्रकट करता है। एक जो लेखक है अपने विचारों को लिखित रूप में लोगों के सामने प्रस्तुत करता है। तो मातृभाषा बालक की कल्पना शक्ति व उसकी लेखन प्रवृत्तियों को जगाकर स्वतंत्र रूप से साहित्य सृजन की प्रेरणा देता है। वह भाषा के माध्यम से श्रेष्ठ साहित्यों की रचना कर सकता है। भाषा द्वारा ही उसकी कल्पना शक्ति का विकास होता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि सृजनात्मकता विकसित करने के साधन के रूप में भी भाषा की एक महत्वपूर्ण भूमिका है। स्वस्थ मनोरंजन के साधन के रूप में तो कहानी, नाटक, कविता आदि के माध्यम से भाषा विद्यार्थियों का स्वस्थ मनोरंजन करती है। भाषा साहित्य की विभिन्न विधाएँ विद्यार्थियों को उच्च कोटि का मनोरंजन प्रदान करती है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि स्वस्थ मनोरंजन के साधन के रूप में भी भाषा की एक भूमिका है। तो आज की इस वीडियो में हमने भाषा की बात की, भाषा की भूमिकाओं की बात की कि भाषा की अलग-अलग भूमिकाएँ कौन-कौन सी हैं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।